ध्याय दर्स प्रकास प्रावर्तन तथा प्वर्तन सम्तल सताश से अभ्यास पहला सहीवी कल्प चुन कर लिखिए पहला सम्तल दर्पन को तू ठीटा कोई से घुमाने पर परावर्तित किरन कितने कोई से घुम जाती है कुत्तर फो ठीटा तुसरा, समतल दर्पण में किसी वस्तु का पूर्णपतिविम देखने के लिए, दर्पण की निवनतम लंबाई होगी, उत्तार वस्तु की लंबाई की आध्य, तुसरा, कोई वस्तु दो समतल दर्पणों के बीच रखी हैं, यदि दोनों दर्पणों के बीच का कौन 45 अंस तो उस वस्तु के बनने वाले पतिवीम होंगे उत्तर साथ चाँथा यदि वस्तु सम्तल दर्पन से तीन सेंटिमेटर की दूरी पर हो तो पतिवीम की वस्तु से दूरी होगी उत्तर चैंटिमेटर दूसरा रिक्तिस्थानों की स्तुर्ति कीजिए सम्तल पहला सम्तल दर्पन द्वारा बना पतिवीम सिधा अभासी और खाली स्थान होता है वस्तु के अकार दूसरा अपवर्तन के दूसरे नियम को खाली स्थान नियम के नाम से जाना जाता है इशनेल खालिस्थान में आए गया इसने है तिसरा है प्रकास किरन सम्तल दर्पन पर अभिलमवत आप्तित होती है उसके प्रावर्तन कोन का माप खालिस्थान होगा सुन्य चाउथा खालिस्थान की घटना हे ति प्रकास को सगर माध्यम से विरल माध्यम में जाना अवस्यक होता है पूर्णांत्री पर अभिलमवत प्रश्ण तीन पर अभिलम निखे तर वीडियो देखकर लिखना है चाउथा अपौर्टन की निखे वीडियो देखकर लिखे पांचो प्रश्ण पूर्णांत्री प्रावर्तन क्या है इसके लिए क्या अवस्यक है उत्तर वीडियो देखकर लिखे प्रश्क्रवांग 6 अपवर्तन की घटना के दैनिक जीवन में दो धारन दीजिए पहला उत्तर पहला प्रकास अपवर्तन की कारण सिक्का उचा उठा दिखता है दुसरा प्रकास अपवर्तन की कारण सीधे छड़ पानी में टेड़ी दिखाई देती है क्रांतिक कोन से आप क्या समझते हैं तर वीडियो से देख कर लिखें प्रश्ण दस हिरे का प्वर्तनांग 2.42 है इस कथन का क्या विप्राय है उत्तर हिरे का प्वर्तनांग 2.42 है जिसके लिए क्रांतिक कोन कमान बहुत ही कम लगभग 24 होता है जब प्रकास कटे हुए तल वाले हिरे में प्रवेश करता है तो क्रांतिक कोन कमान कम होने के कारण बार बार पूर्ण आंतरिक परिवर्तन होता है हिरे का प्यक्षि घिनत्व अधिक होती है प्रश्ण क्रमांग 14.16.17 का उत्तर वीडियो देख कर लिखें प्रश्ण क्रमांग 15 कारण बताओ पहला तलाब में इस्थे मचली वही नहीं होती जहां दिखाई देती है क्यों उत्तर माना एक मचली तलाब की गहराई में ए ए पर है ए से चल कर एक किरन ए बी तल एक्स वाई से टकरा कर समान्यता बेडी की ओर अपवर्ति हो जाती है ए से सुन्यन किरन सी पर आपतन कोन आई बनाकर अपवर्तन के बाद अगलम से दूर मूर जाती है अपवर्तित किरन सी अपवर्तन के हो आर बनाती है और आख एक आख तक पहुंचती है इससे मचली अपने वास्तवी किस्थान पर नराकर एडे इस पर दिखाई देती है जिसकी अभासी गहराई वास्तवी गहराई से कम प्रशन दो है मरीच का एक भ्रहम है क्यों रेगिस्तान में गर्मी के धीनों में मनुस्य को प्रकास के पूर्णा अंतिक परवर्तन के का अंदूरी पर इस्थिर खजूर विरेच्च का उल्टा पतिविम दिखाई देता है जिससे मनुस्य समझता है कि उस विरेच्च के पास जल है जिससे परवर्तन होने पर विरेच्च का पतिविम बना है परन्तु प्यासा मनुस्य जब विरेच्च के पास पहुँचता है तो उसे जल नहीं मिलता या मनुस्य की आँख का दोखा भ्रहम होता है जिससे मरीच्च का या मिरेच्च त्रिशना कहते हैं प्रश्ण कर्मांकुनेश एक मचली तलाब की सता से 75 सेंटिमेटर गहराई पर प्रतित होती है तो सता से उसकी वास्तविक गहराई बताई पानी का परतनांग 1.33 है परतनांग is equal to वास्तविक गहराई पान अभासी गहराई परतनांग दिया गया है 1.33 वास्तविक गहराई पान अभासी गहराई के मांद 75 वास्तविक गहराई is equal to 1.33 into 75 is equal to 99.75 सेंटिमेटर होता है अर्था अत्व अलग भाग स्वाव अलगाई भाग स्वाव